Hello friends, welcome to crazy GK trick. मैं गौरव आप सभी का यहाँ पर स्वागत करता हूँ एक बार फिर। दोस्तों आज हम रीजनिंग के सेकंड लेक्चर पर आ चुके हैं। इसके पहले हमने पहला लेक्चर बनाया था, उसमें मैंने आपको सारे कंसेप्ट बता दिए थे, केवल एक कंसेप्ट को छोड़कर। तो वो कंसेप्ट हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो अब हमारा स्टार्ट होने जा रहा है प्रैक्टिस सेशन। तो जिन लोगों ने भी यदि पहला वीडियो नहीं देखा हो तो प्लीज़ आप दोस्त लोग वहाँ पर पहला वीडियो देख लीजिए, उसके बाद आप यदि इस पर आएंगे तो आपको क्वेश्चंस करने में ज़्यादा आसानी होगी। और बाकी जिन लोगों ने पहला लेक्चर अटेंड किया था, आइए हम लोग साथ में मिलकर दोस्तों इस प्रैक्टिस सेशन को लगाते हैं। इस प्रैक्टिस सेशन में दोस्तों मैं आपके लिए प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस प्लस जो क्वेश्चंस एग्जाम पर्पस इंपॉर्टेंट है उन्हें सभी क्वेश्चंस को लेके आया हूँ, सभी क्वेश्चंस को कवर किए हैं। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारा प्रैक्टिस सेशन। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, यदि किसी घड़ी में वास्तविक समय दो दस हो रहा हो तो उसका दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा। आंसर आ गया क्या? आ चुका होगा आप में से बहुत से लोगों का। काय में से माइनस कर ले दोस्तों, इसे ग्यारह साठ में से माइनस कर लेते हैं किसे, दो दस को, है ना। मैंने आपको पहले वाले वीडियो में बताया था, ये ट्रिक थी हमारी। चलिए माइनस कर लेते हैं, ये बचा पचास, ये कितना बचा नौ, नौ पचास, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? Option A. उसी प्रकार से दोस्तों दूसरा क्वेश्चन में देखिए, यहाँ पर ये सिंपल क्वेश्चन है, यदि किसी घड़ी में वास्तविक समय ट्वेल्व फोर्टी नाइन मतलब बारह उनपचास हो रहा हो तो उसका दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा। आइए इसे भी निकाल लेते हैं। ग्यारह साठ में से माइनस कर लेते हैं हम ट्वेल्व फोर्टी नाइन को, तो यहाँ पर कितना बचा एक, यहाँ पर कितना बचा एक, एक में से दो गए एक, एक में से एक गया एक। अब दोस्तों आप यहाँ पर सोच रहे होंगे सर ये मैथ्स का अनर्थ हो चुका है कि एक में से दो गया तो भी एक आया, एक में से एक गया तो भी एक आया, और वैसे भी ये पूरा गलत है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको पिछले वीडियो में एक चीज़ बताई थी और यहाँ पर बहुत से लोगों को, मेरे दोस्तों को मालूम होगा, ग्यारह साठ में से बारह उनपचास को दोस्तों हम कैसा लिख सकते हैं, double zero forty nine. Clear है सभी को? बारह को क्या मान सकते हैं, डबल जीरो। लास्ट वीडियो में चर्चा करी थी दोस्तों हमने इसकी। तो यहाँ से बचा कितना, डबल वन, और यहाँ से भी कितना बचा, डबल वन। या फिर मैंने आपको क्या बताया था दोस्तों, तेईस साठ में से आप क्या कर लीजिए, माइनस कर लीजिए दिए हुए टाइम को, ट्वेल्व फोर्टी नाइन को माइनस कर लेते हैं तेईस साठ में से, तब भी आंसर हमारा क्या आएगा, same one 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 one. Clear है दोस्तों? तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है हमारा सही, डी। यदि किसी घड़ी के दर्पण प्रतिबिंब में तीन पैंतालीस हो रहा हो तो उसका वास्तविक समय क्या होगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन को हमें घुमा दिया गया है, हमारे क्वेश्चन को। अब हमें दिया गया है दर्पण प्रतिबिंब और निकालना क्या है, रियल टाइम। कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन घुमा के दिया है, इसकी ट्रिक वही होगी। दिए हुए समय को हम ग्यारह साठ में से ही माइनस करेंगे मेरे दोस्तों, तो तीन पैंतालीस माइनस कर लेते हैं ग्यारह साठ में से, तो यहाँ से हमारा क्या बच गया, पंद्रह, और यहाँ से क्या बच जाएगा? आठ, तो आठ बजकर पंद्रह मिनट। कौन सा ऑप्शन? Option C. यदि दर्पण प्रतिबिंब तीन पैंतालीस है तो उसका वास्तविक समय क्या होगा? तो कैसे निकालेंगे? वही ग्यारह साठ में से माइनस करके। आइए एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, SSC में आया हुआ। यदि किसी घड़ी के दर्पण प्रतिबिंब में आठ तीस मतलब साढ़े आठ हो रहा हो तो उसका वास्तविक समय क्या होगा? कैसे निकालेंगे दोस्तों? ग्यारह साठ में से माइनस करके। आ गया होगा आप सभी का आंसर अभी तक तो। ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर बचा तीस, यहाँ पर बचा तीन, तो कितना? तीन तीस। क्लियर है? ऑप्शन कौन सा सही है? ए। यदि किसी घड़ी में वास्तविक समय तीन पच्चीस हो रहा हो तो उसका जल प्रतिबिंब क्या होगा? अब यहाँ पर हमें फाइंड करना है वाटर इमेज। फाइव में से माइनस करेंगे दोस्तों, क्या ट्रिक बताई थी मैंने आपको? अट्ठारह तीस में से माइनस कर लेंगे, तो तीन पच्चीस को माइनस कर लिया अट्ठारह तीस में से, यहाँ पर क्या बच गया? जीरो फाइव, और यहाँ पर क्या बच गया? पंद्रह, पंद्रह पाँच, या क्या बोल सकते हैं इसे? तीन पाँच। कौन सा ऑप्शन सही है हमारा? Option C. Clear है सभी को? आगे बढ़ते हैं। यदि किसी घड़ी में वास्तविक समय नौ पचास हो रहा हो तो उसका जल प्रतिबिंब क्या होगा? वापस वही क्वेश्चन है, आइए बना लेते हैं। काय में से माइनस करना है। अब यहाँ पर नौ पचास दिया है दोस्तों, तो हम काय में से माइनस करेंगे? सत्रह नब्बे में से माइनस करेंगे। क्लियर है सभी को? नौ पचास माइनस कर लेते हैं, तो यहाँ पर क्या बच गया? चालीस, और यहाँ पर क्या बच गया? आठ, आठ बजकर चालीस मिनट। क्वेश्चन नंबर सेवन, यदि किसी घड़ी में वास्तविक समय दस छत्तीस हो रहा हो तो उसका जल प्रतिबिंब क्या होगा? आइए निकाल लेते हैं जल प्रतिबिंब इसका। दस छत्तीस दिया है, मतलब काय में से माइनस करना है? सत्रह नब्बे में से माइनस करना है किसको? दस छत्तीस को घटा लेते हैं। यहाँ पर बचा चार, यहाँ पर बचा पाँच, और यहाँ कितना बच गया? सात, तो सात चौपन, मतलब कौन सा ऑप्शन है हमारा? ए। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पर, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। पाँच पंद्रह बजे घड़ी की सुइयां आपस में कितने अंश का कोण बनाती हैं, है ना? मतलब हमें क्या करना है? पाँच पंद्रह का कोण निकालना है। आइए इसे शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व कर लेते हैं। शॉर्ट ट्रिक हमारे क्या बोलती है? तीस इंटू ए, ए की जगह पे आवर की वैल्यू माइनस ग्यारह बटे दो, बी की जगह पे किसकी वैल्यू? मिनट की वैल्यू, मोड ऑफ। ठीक है, यहाँ से कितना हो गया ये वन फिफ्टी, इतनी इतनी वैल्यू हो गई वन फिफ्टी। यहाँ से दो और पंद्रह कट नहीं रहे तो ग्यारह मल्टीप्लाई कर लेते हैं किसका? पंद्रह का, कितना आ गया? One sixty five upon two. आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ पर आ गया वन फिफ्टी, इसका आधा कर लेते हैं, दो अटकम दो, दो अट्ठी सोलह, दो दूनी चार और दो पंचे दस। अब यहाँ से 150 और 82.5 का हम जब डिफरेंस लेंगे तो क्या जाएगा? 67.5। यही हमारा क्या होगा? आंसर। कौन सा ऑप्शन है? Option D. क्लियर है सभी को? एंगल निकालना आया।
तीन चालीस बजे घड़ी की सुइयां आपस में कितने अंश का कोण बनाती हैं? तीन बजकर चालीस मिनट का हमें एंगल निकालना है। आइए बिल्कुल सिंपल है, निकाल लेते हैं। क्या लिखना है, तीस इंटू ए की जगह पे तीन माइनस ग्यारह बटे दो, बी की जगह क्या लिख दें, मिनट की वैल्यू। तो तीस तिया कितना हो गया, नब्बे, यहाँ से दो से काट लो, बीस आ गया, और ग्यारह का मल्टीप्लाई बीस में कर देंगे, कितना जाएगा दोस्तों, दो सौ बीस। तो दो सौ बीस और नब्बे का डिफरेंस कितना आ जाएगा, एक सौ तीस। यही हमारा क्या होगा आंसर, एक सौ तीस डिग्री, मतलब कौन सा ऑप्शन है, सी। आइए मैं दसवें क्वेश्चन को थोड़ा सा ब्रीफली बता देता हूँ, यदि किसी ने हमारा पहला वीडियो नहीं देखा हो तो। एक्चुअली ये जो है ये ट्रिक है। आइए इसे नीचे क्वेश्चन में अप्लाई करते हैं। नौ सैंतीस का हमें अब एंगल निकालना है, कैसे निकालना है, तो देखिए मोड में हमें वैल्यू रखना है तीस इंटू, अब रखना है आवर की वैल्यू। तो आवर दोस्तों कितने दिए हुए हैं, नौ, नौ रख दिए, माइनस ग्यारह बटे दो, और अब इंटू करना है किसका, मिनट का। तो मिनट कितने दिए, थर्टी सेवन, तो थर्टी सेवन का यहाँ क्या कर दिया, मल्टीप्लाई, मोड को बंद कर दिया। और मोड क्यों लगाया है दोस्तों, ताकि वैल्यू जो माइनस में आए तो बाहर आके कैसी हो जाए, पॉजिटिव। यहाँ से कितना हो गया ये दो सौ सत्तर, अब दो से सैंतीस तो कट नहीं रहा, तो सैंतीस का मल्टीप्लाई हम किस में कर लेते हैं, ग्यारह में, तो क्या आ गया four zero seven upon two. एक स्टेप और लिख लेते हैं यहीं पर, दो सौ सत्तर माइनस इसका आधा कर लेते हैं, दो दूनी चार, जीरो, दो तिया छः और ये पाँच। इसको अच्छे से लिख लेते हैं दोस्तों नीचे, दो सौ तीन दशमलव पाँच। अब जब आप दो सौ सत्तर और दो सौ तीन दशमलव पाँच का डिफरेंस लेंगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, sixty six point five. तो यहाँ से हमारा नौ बजकर सैंतीस मिनट का एंगल क्या होगा, पहला ऑप्शन sixty six point five degree. छः और सात बजे के बीच किस समय घड़ी की सुइयां एक साथ होंगी, है ना, ओवरलैप करेंगी, मतलब हमें क्या निकालना है, अल्टीमेटली जीरो डिग्री की वैल्यू निकालना है, संपाति की वैल्यू निकालना है। क्या बताया था मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक में, दोनों जो समय दिए हैं उसमें हम क्या लेंगे, छोटा वाला समय और उसका कोण। तो छः बजे का कोण कितना, एक सौ अस्सी डिग्री, और उसको काय से भाग दे देंगे, रिलेटिव स्पीड से, मतलब ग्यारह बटे दो से। ये दो उठ के ऊपर चला जाएगा, कितना हो जाएगा थ्री सिक्सटी, ये क्या हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह से इसको भाग दे लेते हैं, ग्यारह तिया तैतीस बचे तीन, ग्यारह दूना बाईस बचे कितने आठ, तो क्या आ जाएगा आंसर हमारा बत्तीस सही आठ बटे ग्यारह, मतलब छः बजकर बत्तीस सही आठ बटे ग्यारह मिनट पर छः और सात के बीच घड़ी की सुइयां आपस में एक साथ होंगी या आपस में मिलेंगी। कौन सा ऑप्शन है सही है हमारा, देखिए छः बजकर बत्तीस मिनट यहाँ पर भी दिए हैं, सी में भी और डी में भी, पर आठ बटे ग्यारह किस में है, सी में, तो कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, सी। क्लियर है दोस्तों, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नौ और दस बजे के बीच किस समय घड़ी की सुइयां जीरो डिग्री कब बनाएंगी, है ना। तो वो समय निकालना है कि जीरो डिग्री कब, मतलब वही हमसे क्या पूछा है, ओवरलैप क्या करना है, छोटा वाला समय लेना है और उसका एंगल। तो नौ बजे का कोण कितना, दो सौ सत्तर डिग्री, उसमें हम काय का भाग दे देते हैं ग्यारह बटे दो का, ये दो ऊपर चले गया, कितना हो गया फाइव फोर्टी बटे ग्यारह, ग्यारह से काट लो, ग्यारह चौक चौवालीस बचे दस, ग्यारह नवा के निन्यानवे बचा कितना एक, कैसे लिखेंगे इसे उनपचास सही एक बटे ग्यारह, तो नौ बजकर उनपचास सही एक बटे ग्यारह पर क्या होगा, घड़ी की सुइयां नौ से दस के बीच में जीरो डिग्री बनाएंगी। कौन सा ऑप्शन है, नौ उनपचास, ऑप्शन सी, नौ बजकर उनपचास सही एक बटे ग्यारह मिनट। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इस टाइप का। आठ और नौ बजे के बीच किस समय घड़ी की सुइयां एक दूसरे से कब मिलेंगी, तो समय निकाल लेते हैं। छोटा वाला समय कौन सा, आठ, आठ बजे का कोण कितना दोस्तों, दो सौ चालीस, काय से भाग दे देंगे इसे रिलेटिव स्पीड से, मतलब ग्यारह बटे दो से। ऊपर वाला ऐसा कितना बन गया चार सौ अस्सी बटे ग्यारह, ग्यारह से काट लो इसको दोस्तों, ग्यारह चौक चौवालीस बचे कितने चार, ग्यारह तिया तैतीस बचे कितने सात, किसे लिखेंगे इसे तिरयालीस सही सात बटे ग्यारह, मतलब आठ बजकर तिरयालीस सही सात बटे ग्यारह पर क्या होगा, घड़ी की सुइयां जीरो डिग्री बनाएंगी आठ से नौ के बीच में। कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन डी। चलिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है, एक और दो बजे के बीच किस समय घड़ी की सुइयां संपाती होंगी। इसको आप ट्राई करिए, थोड़ी सी देर में रुकता हूं, बनाइए दोस्तों क्या आंसर आ रहा है। आ चुका दोस्तों आंसर। चलिए आइए साथ में सॉल्व करते हैं। करना क्या है, कुछ भी नहीं, छोटा वाला समय लेना है और उसका कोण लेना है। तो एक बजे का कोण कितना, तीस डिग्री, काय से भाग दे दें, ग्यारह बटे दो से भाग दे लेते हैं, तो कितना हो गया साठ बटे ग्यारह, ग्यारह से काट लेते हैं, ग्यारह पंजे पचपन, कैसे लिखेंगे इसे दोस्तों, पाँच सही पाँच बटे ग्यारह, मतलब एक बजकर पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट पर क्या होगा, घड़ी की सुइयां एक से दो के बीच में संपाती होंगी। कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन बी, एक बजकर पाँच सही पाँच बटे ग्यारह मिनट। क्लियर है सभी को फ्रेंड्स? यदि आपको इन क्वेश्चनों का पीडीएफ चाहिए तो आप Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर चले जाइए, वहां पर आपको अवेलेबल हो जाएगा। चलिए मेरे द्वारा अभी यहाँ पर जो सवाल करवाए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं, आपको समझ में आ रहा है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, समझिएगा। पाँच और छः बजे के बीच किस किस समय घड़ी की सुइयां एक दूसरे के लंबवत होंगी।
अब एक दूसरे के लंबवत होंगे, मतलब क्या निकालना है हमें, 90 डिग्री निकालना है। और यहाँ पर देखिए ऑप्शन में हमें दो दो समय दिए हुए हैं, मतलब हमें 90 डिग्री निकालना है कैसे, दोनों समय वाले। तो क्या करना है, 5 से 6 के बीच हम ले लेते हैं पहले 5 बजे। 5 बजे का कोण कितना, 150। 150 में क्या करेंगे दोस्तों, एक बार 90 डिग्री माइनस और एक बार 150 में क्या करेंगे, 90 डिग्री प्लस। याद है मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में। चलिए पहले माइनस कर लेते हैं, तो यहाँ से कितना बचा 0, यहाँ से कितना बचा 6। सॉल्व करते हैं इसे। इस 60 को आप काय से भाग दे देंगे, ग्यारह बटे दो से, तो ये कितना बन जाएगा 120 बटे ग्यारह। ग्यारह से काट लेते हैं, ग्यारह एकम ग्यारह, भागनी है जिसके शून्य। तो कैसे लिखेंगे इसे, 10 सही दस बटे ग्यारह। हमारा पहला समय आ गया पाँच बजकर दस सही दस बटे ग्यारह मिनट। आइए दूसरा भी निकाल लेते हैं। अब 150 में 90 क्या करना है, जोड़ना है, तो ये 0, ये हो गया 4 और ये हो गया 2। अब ये जो भी हमारा आंसर आया यहाँ से, इसको क्या करना है, ग्यारह बटे दो से डिवाइड देना है, भाग देना है। तो यह कितना बन जाएगा दोस्तों, 480 बटे ग्यारह के। ग्यारह से काट लेते हैं, ग्यारह चौक चौवालीस बचे कितने चार, ग्यारह तिया तैतीस बचे कितने सात, तो 43 इंटीजर सेवन बाय इलेवन। पाँच बजकर तिरालीस सही सात बटे ग्यारह मिनट पर दूसरी बार 90 डिग्री बनेगा पाँच से छः के बीच में। तो पहला चाहिए हमें दस सही दस बटे ग्यारह और दूसरा चाहिए तिरालीस सही सात बटे ग्यारह। देख लीजिए कौन सा ऑप्शन है। ऑप्शन बी और ऑप्शन डी में दस सही दस बटे ग्यारह है और ऑप्शन डी में तीन बटे ग्यारह है और ऑप्शन बी में सात बटे ग्यारह है। तो हमें कौन सा चाहिए, सात बटे ग्यारह वाला। तो कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, ऑप्शन बी। क्लियर है सभी को, समझ में आया? आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। दस से साढ़े दस बजे के बीच घड़ी की सुइयां किस समय एक दूसरे के लंबवत होंगी? मतलब हमें अल्टीमेटली वापस क्या निकालना है, 90 डिग्री निकालना है। पर अब यहाँ पर समय कैसा दिया है, आधे घंटे का, 10 से साढ़े दस के मध्य वाला। क्लियर है? तो आइए कैसे निकालेंगे। 10 बजे का हम ले लेते हैं एंगल, तो 10 बजे का कोण कितना होता है, 300 डिग्री। अब 300 डिग्री में हम क्या करेंगे, 90 डिग्री माइनस करके देख लेते हैं। माइनस करके देखते हैं तो क्या आ गया, 0, ये कितना आ गया 1 और ये कितना आ गया 2, 210। इस 210 को भाग दे लेते हैं किससे, ग्यारह बटे दो से। क्या हो गया, 420 बटे ग्यारह, ग्यारह से भाग दे दो, ग्यारह तिया तैतीस, बचे कितने नौ, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, कितने बचे दो, तो क्या आ गया अड़तीस सही दो बटे ग्यारह।
पर क्या हमारा आंसर ये है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि हमें बोला है दोस्तों 10 से साढ़े दस के बीच में केवल बोला है, और यहाँ पर हमारा समय क्या आ रहा है? अड़तीस सही दो बटे ग्यारह, मतलब दस बजकर अड़तीस सही दो बटे ग्यारह मिनट। तो ये तो तीस मिनट से ऊपर हो गया, साढ़े दस से ऊपर की बात हो गई। तो आइए यहाँ पर हमारा आंसर कैसे आएगा? 90 डिग्री को प्लस करने पर हमारा आंसर आएगा कौन सा? 10 से साढ़े दस के बीच वाला टाइम कैसे आएगा दोस्तों? 90 डिग्री हमने एक बार माइनस किया तो साढ़े दस से ऊपर का समय आ रहा है। अब 90 डिग्री क्या करेंगे, अब इसमें प्लस कर देते हैं। तो 300 में दोस्तों 90 डिग्री प्लस करते हैं तो क्या आ गया? 390। अब यहाँ पर हमें 390 डिग्री को ग्यारह बटे दो से भाग नहीं देना है। क्यों? क्योंकि 390 की पूरी घड़ी नहीं होती है, घड़ी होती है पूरे कितने की? 360 डिग्री की, और ये कितना आ रहा है? 390 आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, 390 और 360 का डिफरेंस ले लेंगे। कितना आ गया? 30 डिग्री अधिक बता रहा है। तो जितना अधिक बता रहा है उसमें हमको भाग देना है किसका? ग्यारह बटे दो का। तो साठ बटे ग्यारह, क्लियर है? ग्यारह पंजे पचपन, क्या आ गया? पाँच सही पाँच बटे ग्यारह। तो दस से साढ़े दस के बीच में ये वाला समय हमारा कैसा होगा? सही होगा। साढ़े सात से आठ बजे के बीच घड़ी की सुइयां 90 डिग्री किस समय बनाएंगी? नब्बे अंश निकालना है, पर कब? आधे घंटे के समय अंतराल में साढ़े सात से आठ के बीच में। अब यहां पर दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा, हमने आपको एक बात बताई थी कि छोटा वाला समय लेना है और उसका कोण। तो यहां पर आपको साढ़े सात का समय या एंगल नहीं लेना है, हम कौन सा लेंगे? सात बजे का समय लेंगे, ठीक है, और वही वाला क्या लेंगे? कोण भी। तो सात बजे का कोण कितना? 210 डिग्री। क्लियर है? सात बजे का लेना है दोस्तों, साढ़े सात का नहीं लेना है, ठीक है। सात बजे का कोण ले लिया, 210 डिग्री हो गया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमें क्या निकालना है? 90 डिग्री। तो हम क्या कर देते हैं इसमें 90 डिग्री प्लस, क्योंकि माइनस करेंगे तो हमें सात से साढ़े सात के बीच का समय मिल जाएगा, और यदि प्लस करेंगे तब हमारे पास कौन सा आंसर आएगा? साढ़े सात से आठ बजे के बीच वाला। आइए देखिए कैसे, यहाँ पर हो गया ये जीरो, यहाँ पर हो गया जीरो, यहाँ पर हो गया थ्री। क्लियर? अब इस 300 में हम भाग दे देंगे किसका? रिलेटिव स्पीड का, मतलब ग्यारह बटे दो का। ये कितना हो गया? छः सौ बटे ग्यारह, ग्यारह से भाग दे लो, ग्यारह पंजे पचपन बचे पाँच, ग्यारह चौक चौवालीस, बचे कितने? छः। कैसे लिखेंगे? Fifty four integer six by eleven, मतलब चौपन सही छः बटे ग्यारह मिनट। तो सात बजकर चौपन सही छः बटे ग्यारह मिनट पर क्या होगा? साढ़े सात से आठ के बीच साढ़े सात से दोस्तों आठ के बीच में कब? सात बजकर चौपन सही छः बटे ग्यारह मिनट पर 90 डिग्री बनेगा। कौन सा ऑप्शन सही है? Option C. तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आठ से नौ बजे के बीच घड़ी की सुइयां 180 डिग्री किस समय बनाएंगी? अब हमें क्या निकालना है? 180 डिग्री। अब मैंने आपको यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक बताई थी कि जब भी छः बजे से बाद का समय आएगा तो हम क्या करेंगे, 180 डिग्री माइनस करेंगे। तो आइए माइनस कर लेते हैं किसमें से, छोटा वाला समय आठ और उसका एंगल ले लेते हैं कितना, 240 डिग्री, उसमें से 180 डिग्री हम क्या कर देते हैं माइनस, कितना बचा ये जीरो, यहाँ से कितना बचा छः, यहाँ से कितना हो गया जीरो। मतलब अल्टीमेटली हमें साठ में भाग देना है किसका, ग्यारह बटे दो का। दो ऊपर चले गया, कितना हो गया एक सौ बीस बटे ग्यारह, ग्यारह से काट लेते हैं इसको, ग्यारह एकम ग्यारह, भागेंगे जिसकी शून्य, कितना बच गया दस, तो क्या आ गया दस सही दस बटे ग्यारह। तो आठ बजकर दस सही दस बटे ग्यारह मिनट पर क्या होगा, 180 डिग्री बनेगा। क्लियर है, कौन सा ऑप्शन सही है, option D. Friends next question है, तीन से चार बजे के बीच घड़ी की सुइयां कब संरेखीय होंगी परंतु विपरीत दिशा में। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, बोला है परंतु विपरीत दिशा में, मतलब 180 डिग्री ही निकालना है हमें। संरेखी का मतलब होता है दोस्तों एक ही रेखा में, और विपरीत दिशा में मतलब क्या हो गया, एक दूसरे के अपोजिट, 180 डिग्री निकालना है। कब से कब तक, तीन से चार के बीच में। अब दोस्तों यहाँ पर हम ध्यान से देखें तो समय दिया है छह बजे के पहले का, तो हम क्या करेंगे 180 डिग्री प्लस करेंगे, किसमें, छोटे वाले समय और उसके कोण में। छोटा वाला समय कौन सा है तीन, उसका कोण कितना 90 डिग्री, उसमें हम क्या करेंगे 180 डिग्री प्लस कर देंगे, तो कितना आ जाएगा ये यहाँ पर 270 डिग्री। क्लियर है सभी को। अब 270 डिग्री हो गया, 270 डिग्री को काय से भाग दे देंगे दोस्तों, बता दीजिए ग्यारह बटे दो से, मतलब दोनों कांटों की रिलेटिव स्पीड से। कितना हो गया ये 540 बटे ग्यारह, ग्यारह चौक चौवालीस, बचे कितने दस, ग्यारह नमक के निन्यानवे, बचा कितना एक। कैसे लिखेंगे, गुण पचास सही एक बटे ग्यारह। क्लियर है सभी को, कौन सा ऑप्शन सही है यहाँ पर, पहले ही तीन बजकर गुण पचास सही एक बटे ग्यारह मिनट। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौ से दस बजे के बीच घड़ी की सुइयां 180 डिग्री किस समय बनाएंगी। तो नौ से दस मतलब छः बजे के बाद का समय दिया है, तो अब अब क्या करेंगे हम 180 डिग्री को माइनस करेंगे। तो पहले ले लेते हैं छोटा वाला समय और उसका कोण, नौ बजे का कोण कितना 270 डिग्री, उसमें हम घटा लेते हैं किसको 180 डिग्री को, 180 डिग्री माइनस कर लेते हैं, 17 में से 8 गए कितने बच गए 9, यहाँ पर तो जीरो हो ही गया। 90 को अब हम काय से भाग दे देंगे दोस्तों, ग्यारह बटे दो से, एक सौ अस्सी हो गया बटे ग्यारह, ग्यारह से भाग दे लो, कितना जाएगा ग्यारह एकम ग्यारह, बचे कितने सात, और ग्यारह छंकी छाछठ, तो बचे कितने चार। कैसे लिखेंगे इसे, सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पहला। तो फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है पाँच बजकर दस मिनट पर घड़ी की सुइयों का बाह्य कोण क्या होगा। मतलब हमें पाँच बजकर दस मिनट का क्या निकालना है, बाह्य कोण निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं दोस्तों, पाँच बजकर दस मिनट का ये अंतः कोण निकाल लेते हैं और फिर इसमें से ये वाला कोण जो है ये बाह्य कोण है, तो 360 डिग्री में से इसे माइनस कर लेंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है? तो आइए पहले निकाल लेते हैं अंतः कोण। कैसे निकालेंगे, तीस इंटू ए, ए की जगह क्या रख दें आवर, माइनस ग्यारह बटे दो और ये बी। ये मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक बताई थी पहले वाले वीडियो में। चलिए आइए सॉल्व कर लेते हैं इसे। ये कितना हो गया दोस्तों 150, यहाँ से ये दो पंचे दस और ग्यारह पंजे पचपन। अब दोस्तों पचपन और 150 का डिफरेंस कितना हो गया 95, 95 डिग्री। 95 जो एंगल आया वो कौन सा आया है, ये वाला। अब यहाँ से हम बाह्य कोण कैसे निकालेंगे, 360 डिग्री में से 95 को क्या कर लेते हैं दोस्तों माइनस, तो यहाँ बचा पाँच, यहाँ बचा छः और यहाँ बचा दो। क्लियर है सभी को? तो दो सौ पैंसठ, तो दो सौ पैंसठ एंगल कौन सा होगा, बाह्य कोण होगा किसका, पाँच बजकर दस मिनट का। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन ए। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, चार बजकर बारह मिनट पर घड़ी की सुइयों का बाह्य कोण क्या होगा। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं चार बजकर बारह मिनट का ये वाला एंगल, और फिर उसके बाद में यहाँ पर क्या करेंगे 360 डिग्री में माइनस करके बाह्य कोण निकाल लेंगे चार बजकर बारह मिनट का। आइए निकाल लेते हैं पहले एंगल, तीस ए माइनस ग्यारह बटे दो और बी की जगह पे क्या रख दें बारह, तीन चौक बारह मतलब एक सौ बीस हो गया यहाँ से, इतनी इतनी वैल्यू, दो छंकी बारह और ग्यारह छंकी छाछठ। अब 120 और 66 का हम लोग क्या ले लेंगे दोस्तों, डिफरेंस ले लेंगे। तो क्या आ गया हमारा यहाँ से 54, तो 54 जो एंगल है वह यहाँ का इतना इतना एरिया। अब हम क्या करेंगे, इसके बाह्य कोण निकालने के लिए इसे काय में से माइनस कर देंगे दोस्तों, 360 डिग्री में से माइनस कर देंगे 54 को। तो यहाँ से हमारा क्या आंसर आ जाएगा, यहाँ पर क्या बचा ये 6, यहाँ पर क्या बचा 0, यहाँ पर क्या बचा 3, तो 306 डिग्री क्या होगा, बाह्य कोण होगा किसका, चार बजकर बारह मिनट का। कौन सा ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन सी। दोस्तों एक चीज यहाँ पर ध्यान रखिए, एक्सटर्नल एंगल की वैल्यू जो है वो 180 डिग्री से अधिक ही होती है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, एक घड़ी प्रत्येक घंटे में 20 मिनट तेज हो जाती है, यदि उसे सुबह 8 बजे सही समय मिला दिया जाए तो पुनः सही समय कब दिखाएगी। अब दोस्तों यही कंसेप्ट की मैं बात कर रहा था कि यह कंसेप्ट मैंने पहले वाले वीडियो में मैंने छोड़ दिया था, स्किप कर दिया था, ताकि हमें यहाँ पर क्या है क्वेश्चन के साथ में इस कंसेप्ट को लेना था। तो यहाँ पर क्वेश्चंस भी हैं और कंसेप्ट भी पढ़ाऊंगा मैं आपको। तो दोस्तों इस प्रकार के जितने भी क्वेश्चन आएंगे हम उन्हें करेंगे शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व। तो आइए शॉर्ट ट्रिक पहले हम निकाल लेते हैं, कैसे हम निकालेंगे शॉर्ट ट्रिक और कैसे सॉल्व करेंगे, आइए समझते हैं दोस्तों। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर घड़ी जो है वह 12 घंटे में वापस वही समय दिखाती है। क्लियर है? मतलब एक जो समय हो रहा है उसे 12 घंटे बाद वह वही समय दिखाएगी। जैसे अभी 4 बज रहे हैं तो 4 वापस कब बजेंगे, तो सुबह 4 बजे, या रात में 12 बज रहे हैं और वापस 12 कब बजेंगे, तो सुबह 12 बजे। तो घड़ियां क्या होती हैं कि 12 घंटे के समय अंतराल में समय को रिपीट करती हैं। एक कहावत भी सुनी होगी दोस्तों आपने कि एक बंद घड़ी भी दिन में दो बार सही समय दिखाती है। तो वो दो बार सही समय कब दिखाएगी, 12 घंटे के समय अंतराल में। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, 12 घंटे मतलब दोस्तों कितने हमारे 720 मिनट। अब आइए हम लोग शॉर्ट ट्रिक निकाल लेते हैं। एक घड़ी प्रत्येक घंटे में 20 मिनट तेज हो जाती है, मतलब क्या कर लेते हैं, यहाँ से हम फॉर्मूला क्या निकालेंगे कि एक घड़ी एक आवर में y minute तेज हो जाती है। जिस प्रकार से एक घड़ी प्रत्येक घंटे में 20 मिनट तेज हो जाती है, उसी प्रकार से एक घड़ी एक आवर में y minute तेज हो रही है। मतलब हमने यहाँ पर वैल्यू निकाल ली किसकी, एक मिनट की। अब हम यहाँ से किसकी वैल्यू निकालेंगे, 60 मिनट की वैल्यू निकालेंगे। तो 60 मिनट की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, दोनों तरफ, मतलब यहाँ पर भी और राइट हैंड साइड में भी, लेफ्ट में भी और राइट में भी, दोनों तरफ मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किसका, 60 अपॉन वाई का। यहाँ पर भी मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ किसका, 60 अपॉन वाई। यहाँ पर देखिए ये y से y cancel out हो गया, तो कितना बचा 60 और ये मिनट। तो 60 मिनट की वैल्यू दोस्तों कितनी आ गई, x hour into sixty by y. अब हमें मालूम है कि 12 घंटे में समय वही रिपीट होता है, घड़ी पुनः रिपीट होती है 12 घंटे में समय को। तो यहाँ से 60 मिनट मतलब कितना हो गया दोस्तों, एक आवर। अब मुझे यहाँ से वैल्यू कितनी निकालनी है, 12 घंटे की वैल्यू निकालनी है। तो मैं क्या करूंगा, दोनों तरफ 12 का मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो देखिए दोस्तों ध्यान से, x hour into sixty by y, ये तो हमने पहले निकाल लिया था एक घंटे की वैल्यू। अब 12 घंटे की वैल्यू निकाल रहे हैं तो 12 का मल्टीप्लाई लेफ्ट हैंड साइड में भी और 12 का मल्टीप्लाई राइट हैंड साइड में भी, तो क्या आ जाएगा, 12 घंटे की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, यहाँ पर हम थोड़ी सी जगह बना लेते हैं। तो यहाँ तक दोस्तों समझ में आया आपको, आगे और इसे कंटिन्यू रखते हैं, देखिए कैसे निकलेगा वैल्यू।
अब क्या करेंगे, ये तो वैल्यू आ गया किसका, 12 आवर का, इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, 12 का मल्टीप्लाई कर देते हैं दोस्तों किसमें, 60 में। तो क्या आ जाएगा value, X R by Y into seven twenty बराबर किसके, 12 आवर के। या इसे मैं और छोटे तरीके से लिखूं तो क्या हो जाएगा दोस्तों, आप आप मान लीजिए एक्स को मान लीजिए आवर और वाई को मान लीजिए मिनट, तो आवर बाय मिनट इंटू 720 बराबर किसके, सही समय के। तो यही है हमारी शॉर्ट ट्रिक दोस्तों। अब इसको हम अप्लाई करेंगे क्वेश्चंस में। आइए फ्रेंड्स इसी क्वेश्चन में इस ट्रिक को लगा के देखते हैं कैसे अप्लाई होगा। क्या बोला है, एक घड़ी प्रत्येक घंटे में, प्रत्येक घंटे मतलब हर एक घंटे में, तो आवर की जगह पे क्या लिख देते हैं, एक बाय कितने मिनट तेज हो रही है, तो 20 मिनट तेज हो रही है, इंटू 720। बस सिंपल है। सिंप्लीफाई कर लो इसको, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, दो से काट लेते कितना आ गया thirty six, thirty six into one मतलब कितना आ गया 36 घंटे। तो 36 घंटे बाद क्या होगा, वह सही समय बताएगी। तो यहाँ पर हमें क्या दिया है, सुबह 8 बजे, तो सुबह 8 बजे से अगले दिन के सुबह 8 बजे कितने हो गए, चलिए आइए यहाँ पर देख लेते हैं। एट ए एम ये हमें कब दिया है दोस्तों, प्रेजेंट डे में दिया है। यहाँ से हम 24 आवर आगे चले तो अगले दिन का क्या जाएगा, एट ए एम। पर हमें कितने घंटे आगे बढ़ना है, 36 घंटे, तो और कितने घंटे आगे बढ़ जाएंगे, 12 घंटे और आगे बढ़ जाएंगे। मतलब अगले दिन की रात 8 बजे क्या होगा, यह सही समय बताएगी घड़ी। इसके और क्वेश्चंस ले लेते हैं तो आपको क्या है, पूरी चीजें क्लियर हो जाएंगी। आइए आगे बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पर। एक घड़ी हर एक घंटे में 10 मिनट तेज हो जाती है, यदि उसे बुधवार सुबह 10 बजे सही समय मिला दिया जाए तो पुनः सही समय कब दिखाएगी। आइए इसमें हम हमारी शॉर्ट ट्रिक लगा लेते हैं। एच बाय एम इंटू सात सौ बीस बराबर किसके, सही समय के। तो आइए वैल्यू रख देते हैं। एच मतलब कितना दिया है, हर एक घंटा मतलब एक, एम मतलब मिनट, मिनट कितने दिए हैं 10, और यहाँ पर 720 से क्या कर दें मल्टीप्लाई, तो 0 से 0 कैंसिल आउट, बचा कितना दोस्तों 72, मतलब 72 घंटे बाद जो है यह घड़ी सही समय दिखाएगी। 72 घंटे मतलब दोस्तों कितने दिन, 3 दिन। हमें समय कौन सा दिया है, बुधवार। बुधवार कब, सुबह 10 बजे, तो वेनसडे सुबह 10 बजे। तो फ्रेंड्स बुधवार से हम 3 दिन आगे बढ़ा लेते हैं। बुधवार के बाद में गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार, मतलब कब, सैटरडे सुबह 10 बजे यह सही समय दिखाएगी। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन हमारा डी वाला सही है, शनिवार सुबह 10 बजे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक घड़ी हर दो घंटे में दस मिनट तेज हो जाती है, यदि उसे रविवार, ध्यान दीजिएगा रविवार सुबह दस बजे सही समय मिला दिया जाए तो पुनः सही समय कब दिखाएगी। तो आइए दोस्तों आगे कर लेते हैं इसे सॉल्व हमारे शॉर्ट ट्रिक लगा के। शॉर्ट ट्रिक क्या बोलती है, H by M into seven twenty. Hour कितने दिए हैं, दो। कितने मिनट तेज हो रही है, दस मिनट इंटू किसका कर दें दोस्तों, सात सौ बीस का। जीरो से zero cancel out, seventy two to ज़ा वन फोर्टी फोर आवर, मतलब एक सौ चौवालीस घंटे बाद जो है यह सही समय दिखाएगी। अब एक सौ चौवालीस आवर मतलब हमें मालूम नहीं पड़ रहा है, तो क्या करिए वन फोर्टी फोर को आप भाग दे दीजिए किससे, चौबीस से। काट लेते हैं यहाँ पर, बारह दूना चौबीस, बारह एकम बारह बचे दो और बारह दूना चौबीस, दो छंकी बारह। अल्टीमेटली कितना आ गया, छः दिन। ध्यान रखिएगा छः दिन बाद क्या होगा, यह घड़ी वापस सही समय दिखाएगी। तो आइए यहाँ से काउंट कर लेते हैं हमारा आंसर। हमें बोला है संडे को सुबह दस बजे से अब छः दिन काउंट करते हैं। संडे के बाद में दोस्तों आ जाते हैं रविवार से सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार। तो सैटरडे टेन ए एम, शनिवार सुबह दस बजे क्या होगा, यह घड़ी वापस सही समय दिखाएगी, मतलब छः दिन बाद। क्लियर है सभी को, समझ में आया यहाँ तक? आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक घड़ी दो घंटे में दस मिनट तेज हो जाती है, यदि उसे शुक्रवार रात नौ बजे सही समय मिला दिया जाए तो पुनः सही समय कब दिखाएगी। अब ये इस प्रकार के जितने क्वेश्चन है दोस्तों वो हमारी शॉर्ट ट्रिक से क्या होगा, बिल्कुल आसान हो चुके हैं, है ना। नहीं तो हमें क्या है कि लंबा डेरिवेटिव करना पड़ता। यहाँ पर हमें शॉर्ट ट्रिक लगाएंगे और सॉल्व कर लेंगे। क्या है हमारा short trick, H by M into seven twenty. आइए रख लेते हैं वैल्यू। एच की जगह पे कितना दिया है, आवर कितने दिए हैं दो, मिनट कितने दिए हैं दोस्तों दस, मल्टीप्लाई बाय किससे, सेवन ट्वेंटी से। जीरो से जीरो कैंसिल आउट, कितना आ गया बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस घंटे। एक सौ चौवालीस घंटे अभी हमने निकाला था, कितने थे, छः दिन के बराबर। तो यह घड़ी भी क्या होगा, छः दिन बाद सही समय दिखाएगी। हमें समय दिया है कौन सा, फ्राइडे का नाइन पी एम। अब शुक्रवार रात नौ से हमें छः दिन आगे बढ़ाना है, तो शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, छः दिन हो गए। तो गुरुवार मतलब थर्सडे नौ पी एम को, थर्सडे गुरुवार रात नौ बजे जो है यह घड़ी सही समय दिखाएगी।
चलिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है, एक घड़ी हर एक घंटे में 10 मिनट तेज हो जाती है और दूसरी घड़ी हर एक घंटे में 10 मिनट धीमी हो जाती है। यदि इन्हें बुधवार शाम 6 बजे सही समय मिला दिया जाए तो पुनः सही समय कब दिखाएंगी। अब यहाँ पर बात हो रही है दो घड़ी की, और दोनों घड़ी कैसी, एक घड़ी हो रही है फास्ट और एक घड़ी हो रही है कैसी स्लो। अब यहाँ पर आप एक छोटा सा कंसेप्ट ध्यान रखिएगा, पहले मैं इसके आपको शॉर्ट ट्रिक का फॉर्मूला बता देता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर हमारे शॉर्ट ट्रिक का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, देखिए H hour by M one मतलब जो पहला मिनट दिया है वह plus minus M two into सात सौ बीस। तो यह जो होगा यह हमारा क्या होगा, फॉर्मूला होगा या ट्रिक होगी इसे सॉल्व करने के लिए। अब दोस्तों एम वन मतलब पहला वाला मिनट और एम टू मतलब दूसरा वाला मिनट। अब प्लस माइनस का क्या फंडा है वो भी देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, यदि दोनों घड़ी स्लो हो रही है तो हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। यदि दोनों घड़ी फास्ट हो रही है तो भी हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। यदि एक घड़ी स्लो और दूसरी घड़ी फास्ट है तो हम क्या करेंगे दोस्तों, प्लस। और यदि पहली घड़ी फास्ट हो और दूसरी घड़ी स्लो हो तो भी हम क्या करेंगे, प्लस। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा, यदि दोनों घड़ी स्लो है तो माइनस, यदि दोनों घड़ी फास्ट है तो माइनस, यदि एक स्लो, पहली वाली स्लो और दूसरी वाली फास्ट हो तो प्लस, और यदि पहली वाली फास्ट हो और दूसरी वाली स्लो हो तो क्या करेंगे, प्लस। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहला क्या दिया है, एक घड़ी हर एक घंटे में 10 मिनट क्या आती है, तेज हो जाती है। तो पहली वाली क्या हो रही है, तेज, और दूसरी वाली क्या हो रही है, 10 मिनट धीमी। तो तेज और धीमी हो रही है मतलब क्या करेंगे, प्लस। आवर कितने दिए हैं, एक। तो आइए वैल्यू रख देते हैं, ये एक बटे में दस प्लस दस इंटू सात सौ बीस। इसी को दोस्तों आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, तो one by twenty into seven twenty, zero से जीरो कैंसिल आउट, और दो से इसे काटा तो कितना आ गया, छत्तीस। मतलब दोस्तों छत्तीस घंटे बाद ये दोनों घड़ी सही समय दिखाएंगी। छत्तीस घंटे बाद मतलब एक दिन और आधा दिन, डेढ़ दिन बाद। तो यहाँ पर हमें कब दिया है, बुधवार शाम छः बजे। तो आइए यहाँ पर लिख लेते हैं, वेनसडे सिक्स पी एम। यदि दोस्तों यहाँ से 24 घंटे आगे बढ़ें तो कितना जाएगा, गुरुवार शाम छः बजे। अब यहाँ पर हमें और आगे बढ़ना है, कितना, 12 घंटे। यदि 12 आवर हम और आगे बढ़ जाएंगे तो क्या आ जाएगा, फ्राइडे सिक्स ए एम। क्लियर है सभी को? डेढ़ दिन कब, बुधवार से डेढ़ दिन जोड़ना है तो क्या आ जाएगा आंसर हमारा, शुक्रवार सुबह छः बजे। कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन डी, शुक्रवार सुबह छः बजे जो है यह दोनों घड़ियां सही समय दिखाएंगी।
एक घड़ी हर तीन घंटे में 16 मिनट तेज हो जाती है और दूसरी घड़ी हर तीन घंटे में 14 मिनट धीमी हो जाती है। यहाँ पर एक घड़ी क्या हो रही है दोस्तों, तेज हो रही है और एक घड़ी क्या हो रही है, धीमी। मतलब M1 और M2 में क्या करेंगे हम, प्लस करेंगे। ये तो क्लियर हो गया। यदि इन्हें गुरुवार शाम, कब, गुरुवार शाम सात बजे सही समय मिला दिया जाए तो पुनः सही समय कब दिखाएंगे। आइए फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर लेते हैं। सबसे पहले फॉर्मूला लिख दूं क्या यहाँ पर, H upon M one plus minus M two into seven twenty. आइए वैल्यू रख देते हैं यहाँ पर। इसमें आवर कितने दिए हैं, तीन। एम वन की वैल्यू कितनी है दोस्तों, सोलह प्लस एम टू की वैल्यू कितनी दी है, फोर्टीन। अब यहाँ पर प्लस क्यों करा, क्लियर है ना सभी को, क्योंकि एक घड़ी क्या हो रही है तेज और एक घड़ी क्या हो रही है धीमी, इंटू सात सौ बीस। सॉल्व कर लेते हैं, तीन सोलह और चौदह कितने हो गए दोस्तों, तीस इंटू सात सौ बीस, जीरो से जीरो काट दो, तीन से तीन काट दो, क्या बच गया, सेवेंटी टू आवर। मतलब बहत्तर घंटे बाद, बहत्तर घंटे मतलब दोस्तों क्या बोल सकते हैं, तीन दिन बाद। तीन दिन बाद क्या होगा, ये दोनों घड़ियां सही समय दिखाएंगी। तो हमें प्रेजेंट डे कौन सा दिया है, थर्सडे, कब, शाम को सात बजे, मतलब सेवन पी एम। यहाँ से तीन दिन आगे बढ़ जाते हैं, ये प्रेजेंट डे है। तो गुरुवार से शुक्रवार, शनिवार और रविवार, मतलब कब दोस्तों, संडे शाम सात बजे ये दोनों घड़ियां सही समय दिखाएंगी। तो रविवार शाम सात बजे कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन पहला। क्लियर है दोस्तों, आगे बढ़ें। आइए एक टाइप के क्वेश्चन और बचे हैं इसके, वो भी देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है, एक घड़ी को जब मंगलवार शाम पाँच बजे देखा गया तो वह चार मिनट तेज चल रही थी और जब गुरुवार सुबह पाँच बजे देखा गया तो आठ मिनट धीमी चल रही थी। एक बार तेज चल रही है, एक बार धीमी चल रही है। तो बताइए घड़ी ने सही समय कब बताया होगा। अब यहाँ पर दोस्तों समस्या क्या है, हमें आवर की वैल्यू नहीं दी है, है ना, मतलब यहाँ पर हमें घंटे की वैल्यू नहीं दी है, आवर की वैल्यू नहीं दी है। तो पहले हमें आवर फाइंड करना होंगे कि ये जो समय बता रहा है कि मंगलवार शाम पाँच बजे देखा गया तो चार मिनट तेज चल रही थी और गुरुवार सुबह पाँच बजे देखा गया, तो इनके बीच का जो आवर है वो कितने आ रहे हैं। दोस्तों इसके लिए भी एक ट्रिक है, वो आप देख लीजिए। यहाँ पर हमें क्या करना है, M one upon M one plus minus M two into H, इस फॉर्मूले से हमें इसे सॉल्व करना है। ये ट्रिक मान सकते हैं आप इसे, ये हमारी ट्रिक है, इसी से हम इसे सॉल्व करेंगे। पर यहाँ पर दोस्तों हमें क्या करना होगा, आवर की वैल्यू रखना होगी। तो पहले हम क्या कर लेते हैं, यहाँ से आवर की वैल्यू को निकाल लेते हैं। देखिए मंगलवार शाम पाँच बजे से गुरुवार तक जाना है, इसे ब्रीफली समझ लेते हैं। ट्यूसडे फाइव पी एम से कब तक पहुंचना है, गुरुवार सुबह पाँच बजे। तो थर्सडे सुबह पाँच बजे मतलब पाँच ए एम तक जाना है। देखो तो मंगलवार से पहले दोस्तों बुधवार चलते हैं, तो बुधवार शाम पाँच बजे कितने घंटे हो गए? चौबीस घंटे हो गए। और बुधवार से गुरुवार पहुंचना है, पर कब? सुबह पाँच बजे। शाम को पाँच नहीं है, कब है? सुबह पाँच बजे। तो यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो जाएगा? बारह घंटे। तो अल्टीमेटली कितना हो गया ये? चौबीस और बारह, थर्टी सिक्स, छत्तीस घंटे का हमारा क्या हो गया यहाँ पर समय आ चुका है। आइए वैल्यू को पुट कर देते हैं। समझ में आया दोस्तों? एम वन, एम वन की वैल्यू कितनी है? चार, चार रख देते हैं, चार। अब क्या आप करेंगे? प्लस माइनस में से प्लस, क्योंकि एक घड़ी क्या है तेज हो रही है और एक घड़ी क्या हो रही है धीमी। और अगला मिनट क्या दिया है? आठ इंटू आवर कितने हैं टोटल? थर्टी सिक्स। बस अब इसे सिंप्लीफाई कर लीजिए। यहाँ पर देख लेते हैं इसे, चार बटे बारह इंटू कितना हो गया ये? छत्तीस। तो बारह एकम बारह, बारह तिया छत्तीस और तीन चौक बारह। मतलब क्या दोस्तों, बारह घंटे बाद इस घड़ी ने सही समय दिखाया होगा। तो इसे देखा कब गया था? मंगलवार शाम पाँच बजे देखा गया तो चार मिनट तेज चल रही थी, और गुरुवार सुबह पाँच बजे देखा गया तो आठ मिनट धीमी चल रही थी। मंगलवार शाम पाँच बजे से बारह घंटे आप आगे कर दें तो कब क्या आ जाएगा दोस्तों? मंगलवार शाम पाँच बजे से बारह घंटे ऐड कर दें तो क्या आ जाएगा? बुधवार सुबह पाँच बजे। इसने क्या होता सही समय बताया होगा। कितने घंटे बाद? बारह घंटे बाद। तो क्या आंसर है हमारा यहाँ से? बुधवार सुबह पाँच बजे, ऑप्शन डी सही है हमारा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा लास्ट क्वेश्चन है, एक घड़ी को जब गुरुवार शाम सात बजे देखा गया तो वह बीस मिनट तेज चल रही थी, जब शनिवार रात नौ बजे देखा गया तो वह दस मिनट तेज चल रही थी। अब यहाँ पर ये दोनों बार क्या चल रही है? तेज चल रही है। तो बताइए घड़ी ने सही समय कब बताया होगा, है ना। अब यहाँ पर आइए हम पहले सबसे पहले आवर की वैल्यू निकाल लेते हैं। गुरुवार शाम से थर्सडे सेवन पी एम से कब तक पहुंचना है? शनिवार रात को नौ बजे। आइए पहुंचते हैं सीधे। तो गुरुवार से हम चौबीस घंटा आगे चलें तो क्या जाएगा? शुक्रवार सेवन पी एम, और यहाँ से फिर चौबीस घंटा आगे चलें तो क्या आ जाएगा? शनिवार सेवन पी एम। अब हमें कब तक जाना है? शनिवार रात को नौ बजे जाना है। अभी कब तक आ गए हम लोग? शनिवार शाम को सात बजे। मतलब कितने घंटे और आगे ऐड करना होंगे? प्लस दो आवर और ऐड करना होंगे। मतलब कितने हो गए दोस्तों? चौबीस और चौबीस अड़तालीस और ये दो कितने? पचास आवर। तो हमारे आवर की वैल्यू कितनी आ गई? फिफ्टी। तो चलिए आइए फॉर्मूले में हमारे वैल्यू पुट कर देते हैं। फॉर्मूला क्या था हमारा? M one by M one plus minus M two into H. आइए वैल्यू रख देते हैं। तो एम वन की वैल्यू कितनी है? बीस नीचे 20 माइनस दस। अब यहाँ पर माइनस क्यों करा दोस्तों, क्लियर है ना सभी को, क्योंकि दोनों घड़ी कैसे चल रही हैं, तेज। इंटू आवर की वैल्यू कितनी है, 50। आइए इसे यहीं कंटिन्यू कर लेते हैं। ऊपर बचा 20, नीचे बचा कितना 10 इंटू पचास। जीरो से जीरो कैंसिल आउट, बीसा पंजे सौ। मतलब दोस्तों सौ घंटे बाद जो है ये घड़ी ने सही समय दिखाया होगा। अब सौ घंटे बाद मतलब दोस्तों कितना हो गया, चार दिन और चार घंटे। चार दिन चार घंटे बाद इस घड़ी ने सही समय दिखाया होगा। गुरुवार से, गुरुवार शाम सात बजे से देखना है, तो गुरुवार शाम सात से मतलब थर्सडे सेवन पी एम से फोर, चार दिन आगे। पहले चार दिन आगे चलते हैं फिर चार घंटे आगे चल लेंगे। तो गुरुवार के बाद में शुक्रवार, शनिवार, रविवार और सोमवार, तो यहाँ तक मंडे तक आए तो चार दिन हो गए, कब, सेवन पी एम पे। पर हमें चार दिन नहीं, आगे चार घंटे भी और आगे बढ़ना है। तो मंडे सेवन पी एम, इसमें प्लस फोर आवर ऐड कर देंगे तो कितना जाएगा, मंडे को कब, इलेवन पी एम, मतलब सोमवार रात ग्यारह बजे इस घड़ी ने सही समय दिखाया होगा। ऑप्शन सी हमारा सही है। तो यहाँ तक था हमारा Clock का पूरे कंसेप्ट और उसके सवाल, प्रैक्टिस सेशन। मेरे ख्याल से आपको पूरा प्रैक्टिस सेशन अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों आप यदि इतने सारे सभी क्वेश्चन जितने मैंने आपको लगवाए हैं, यदि यह आप लगा लेंगे अच्छे से, इन्हीं क्वेश्चनों को एक बार आप फिर से यदि लगा लेते हैं खुद से ही, तो आप मोस्टली सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करके आ पाएंगे Clock के जितने भी एग्जाम में आते हैं क्वेश्चंस उन्हें। तो फ्रेंड्स इस चैप्टर में इतना ही। यदि आपको मेरे द्वारा बताई गई यहाँ पर शॉर्ट ट्रिक्स और जितने भी मैंने आपको ट्रिक या तरीके बताए हैं यदि आपको समझ में आए हैं तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं हम अगले चैप्टर में कुछ इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और ट्रिक के साथ में। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।